हे हाय दोस्तों, कई बार क्या होता है जब हम वैलिडेशन कंट्रोल यूज़ करते हैं या फिर हम एजेक्स के एजेक्स के कंट्रोल यूज़ करते हैं अपने ASP.NET applications में, तो अक्सर हमें एक एरर देखने को मिलता है। अब ये एरर क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। तो आपके सामने दिख रहा होगा ये मेरे पास एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म है और यहाँ पर मैंने यूज़ किया हुआ है वैलिडेशन कंट्रोल। ओके, तो वैलिडेशन कंट्रोल में जितने भी वैलिडेशन कंट्रोल, चाहे रिक्वायर्ड फील्ड वैलिडेटर हो, कंपेयर हो या फिर रेगुलर एक्सप्रेशन से रिलेटेड हो, तो कोई सा भी वैलिडेशन कंट्रोल या फिर आप एजेक्स कंट्रोल यूज़ करोगे तो ये एरर बहुत ही कॉमन होता है, आपको ये दिख जाता है। अब इस एरर को कैसे आप सॉल्व करोगे, तो सबसे पहले हम वो एरर देखते हैं वो कौन सा एरर है। ठीक है, तो आपके सामने इस तरीके का एक एरर पेज ओपन होकर आ जाएगा जहां पे साफ शब्दों में मेंशन होगा कि भैया ObtrusivevalidationMode एरर, आपको इस तरीके का एरर देखने को मिल रहा है। तो इस सोल्यूशन, इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको कैसे मिलेगा, तो क्या करना है, सबसे ज़रूरी काम क्या है, ये जो आपको एरर मैसेज दिख रहा है बड़े अक्षरों में, इसी को सिंपली कॉपी करो और आपको क्या करना है, इसको जस्ट यहाँ पे गूगल कर देना है सिंपली। ठीक है, आपको सर्च करना है, गूगल पे सर्च करना है और इसके बाद कोई सा भी website ओपन कर लो। मैं तरीका बताता हूँ कि कैसे सॉल्व करना है। तो मान लो सपोज पहली website आ गई, तो यही website मैं ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, ओपन करने के बाद आपको कहाँ पे जाना है, इसको पेज को ओपन करना है। यहाँ पर आपको चेक करना है कि क्या कोई ऐसा कोई कोड दिख रहा है जहाँ पे हमें वेब डॉट कॉन्फिग्स की बात की जा रही है। ठीक है, तो इसका सोल्यूशन क्या है कि आपको क्या करना है, वेब डॉट कॉन्फिग्स में जाके आपको एक छोटा सा एक लाइन का स्टेटमेंट ऐड करना है, राइट। तो मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ, स्क्रॉल करते हुए चले आइए। तो यहाँ पर देखो, ये जो आप देख रहे हो ना, यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन, आपके जो वेब डॉट कॉन्फिग फाइल है उसके अंदर आपको क्या कॉन्फ़िगरेशन सेक्शन में आना है, उसके अंदर आपको ऐप सेटिंग के अंदर आना है और साथ ही साथ आपको क्या करना है, ये वाला जो कोड है ना, ये जो मैंने सेलेक्ट कर रखा है, ये पूरा का पूरा लाइन आपको कॉपी करके पेस्ट कर देना है। अब चलिए देखते हैं कहाँ पे हम इसको करेंगे। तो सबसे पहले एप्लीकेशन ओपन करो, एप्लीकेशन ओपन हो गया। यहाँ पर आते हैं, सिंपली हमारे पास वेब डॉट कॉन्फिग नाम का एक फाइल है, इसको ओपन कर लिया। ठीक है, इसको ओपन करने के बाद आपको, आप यहाँ पे देखो मैंने क्या बोला, कॉन्फ़िगरेशन तो हमारा ये है। अब कॉन्फ़िगरेशन के अंदर एप्लीकेशन सेक्शन है क्या, एप्लीकेशन सेक्शन यहाँ पे नहीं है, तो हमें बनाना पड़ेगा। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, उस बनाने से बेहतर क्या है कि हम क्या करें, यहाँ से ऐप सेटिंग और ये पूरा का पूरा ये कॉपी कर लिया। ठीक है, इसको कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको देखो आपका ये आपका कॉन्फ़िगरेशन है, ये आपका सिस्टम से रिलेटेड, और कहीं पर भी यहाँ पे नीचे आके मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है, ये लाइन का कोड मैंने पेस्ट कर दिया। ठीक है, ये जो मैंने लाइन का कोड पेस्ट किया, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, इसकी सबसे इंपॉर्टेंट है ये जो की मैंने ऐड किया हुआ है। ठीक है, और यहाँ पे मोड की जो वैल्यू है ना, इसको मैंने नन कर दिया है, राइट, इसको मैंने सेव कर लिया। अब क्या करेंगे, अब फिर से यही हमारा जो पेज है, ये वाला पेज, अब इसी पेज को करेंगे रिफ्रेश। तो मैंने इसको रिफ्रेश किया, आपके सामने है, ये देखिए आपके सामने प्रॉपर जो एरर आ रहा था वो एरर हट गया। अब इसी चीज़ को हम क्या करते हैं, हम वापस चलेंगे अपने यहाँ पे और हम क्या करते हैं, इस वाले लाइन को क्या कर देते हैं, यहाँ पे इसको कमेंट कर देते हैं। कमेंट का ऑप्शन है नहीं है तो इसको यहाँ से कट कर लेते हैं ना, इसको हम सेव कर लेते हैं। वापस आएंगे इस पेज पे और इस पेज को हम फिर से करेंगे रीलोड, और जैसे इस पेज को रीलोड किया हमारे सामने फिर से वो एरर आ गया, राइट। तो इसका सोल्यूशन बहुत ही आसान है, आपको क्या करना है, यहाँ पर ये वाला कोड आपको ऐड कर देना है। और आपको अगर इसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी चाहिए तो भैया गूगल कर लेना, ये हम इसको एग्जैक्टली क्यों यूज़ करते हैं, आपको सब कुछ मिल जाएगा, राइट। तो मिलते हैं आपको नए वीडियो में एक नए एरर के साथ और उसके सोल्यूशन के साथ। तब तक के लिए subscribe करना मत भूलना भाई मेरे चैनल को। Okay, bye bye, take care.